हेलो एवरिवान वेलकम टो आरेंडी विद कीवी और मैं हूँ दीपा आज की वीडियो में आपके लिए बहुत ही इजी अफोर्डिबल और अमेजिंग रेमेडी लाई हूँ जो आपके डाक स्पॉर्ट्स पिग्मेंटेशन को रेडियूस करेगा विदिन सेवन डेज आपक विदिन सेवन डेज मैं बोल रही हूँ और तीन दिन के अंदर अगर आपके चेहरे पर ओपन पोर्स को भी कम करेगा अगर आपको डाक सरकल्स होते हैं आपके पफी आइज रहती है और या फिर अगर आखों के निचे आपके बहुत ज्यादा जूरिया होती है रिंकल्स हो को कि या उसको आपको रोज करना हैं और डोंट वरी आपको रोज रोज कुछ में बनाने को नहीं कहूंगी एक ही बार आप इसको बना सकते हैं आट-dust दिन के लिए उसको स्टोर किया जा सकता है और पहली बार वी बनाने के लिए बहुत जादा टाइम नहीं लगेगा, आ आपको इसको बनाने में और इसको इस्तमाल करने के लिए भी आपको hardly two minutes लगेंगे अगर मैं बात करूँ इसमें इस्तमाल होने वाली चीजों की तो इसके लिए आपको सिर्फ दो या तीन चीज़े चाहिए जो आपके घर में पहले से ही मौजूद होंगी पर उनके नाम सुन करिए और एक बार इसको आप इस्तमाल करके देखेंगे तो आप मुझे याद करेंगे मुझे पता है कि यूट्यूब पे से बहुत सारे वीडियो होते हैं जिसमें बहुत सारे फेक प्रॉमिसे होती हैं वो रेमेडी कुछ जादा काम नहीं करती हैं पर मैं आपके साथ ऐस इसके लिए पोटेटो एक छोटा आलू आपको चाहिए आप उसके चलके को उतार लेंगे और फिर आपको इसको इसको इस्तमाल करना है दूसरी जो हमको चाहिए वह कुम्बर यानि की काकडी जिसको हम खीरा कहते हैं यह आपको चाहिए लगबग आधी और उसके बाद लिकी लेमन और वो भी आपको चाहिए आधा अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप निवो को छोड़ दीजे तब भी यह बहुत अच्छा काम करेगी अगर आप निवो इसके बाल नहीं करेंगे तब भी इसका जो रिजल्ट है वो बहुत जादा चेंज नहीं होगा सेंसिटिव सकीन वाले भी इसको जरूर ट्रा है करें जोकि एक बहुत ही स्टाची वेजिटेबल है उसमें बहुत सारा विटमिन एबी और सी होता है और इसके साथ ही इसमें बहुत सारे ऐसे Queensboroughs होते है जो आपकी सकीन के लिए बहुत अच्हे हैं आपको पता होगा अगर आपने इसके पहले भी मेरे वीडियो देखे होंगे तो आपको यह चीज समझ आ गई होगी कि जिस भी चीज में विटामिन C होता है उसके अच्छे एंटी एजिंग इफेट्स होते है तो पोटेटो और कुकुमबर के साथ भी ऐसा ही है इन दोनों भी चीजों में बहुत अगर मैं बात करूँ पोटेटो की तो यह आपके स्किन को नाचरली लाइटन कर सकता है उसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है इसके साथ ही जो पोटेटो है वह आपके संटैनिंग को भी कम करता है और डाक स्पोर्स और एक्ने मार्क्स या पिगमेंटेशन इसको कम क करने में यह बहुत अच्छा काम करता है कुकुमबर जो है उसमें बहुत ज्यादा फ्लेवनोइट और एंटी ऑक्सिन जो होते हैं उसमें वह आपके जो आइलेटेट प्रॉब्म्स उनको सॉल्फ करेंगे आपके डाक सेकल्स को कम करने की बात हो या फिर आपके पफी आइ यान की, आपको जादा दिन तक यूथफुल रखने में मदद करे मुद पर इसके साथ ही में हम सब को पता है कि वीटमिन सी होता है और वो नाचल एक डीच का काम करता है स्टियन को लाइटिं करने का काम करता है इस्गर कर सब स्बढ़े लिए अपने पोटेटो और को कुम अज़े साथ ही इसमे मैं आधा निंबु का रजबी आड़ कर दे रहे हो और अब आपको इसको पीस लेना है जब अच्छे से पेस्ट बन जाए तो फिर आप इसको उतार लेंगे और iSको आपको निकालना है आइस क्यूब के ट्रे में आपके गर में जो आइस क्यूब वाला ट्रे है वही आपको यूज करना है और इन आइस क्यूब के ट्रे में आपको इस पेस्ट को भर देना है इसको अच्छे से फिल कर लेने के बाद आप इसको फ्रीजर में रग दे और कुछ घंटे के बाद कि आप 10 दिन का ही बनाई और उसके बाद फ्रेश बैंग बनाई इसको इस्तमाल करने के लिए आप इसमें से एक आइस क्यूब को निकालेंगे और उस आइस क्यूब को यूज करके अपने पूरे फेस पे और नेक पे मसाज करेंगे मसाज करते वक्ति आपको फील होगा कि इसे ही छोड़ देंगे मसाज करने के लिए आपको हार्ली दो से तीन मिनिट लगेगा उस से ज्यादा टाइम नहीं लगता है दो से तीन मिनिट में आपका जो पूरा आइस क्यूब हो मेल्ट हो जाएगा इस चीज को आप ऐसे ही अपने फेस पे रहने देंगे कम से कम बीस से तीस मिनिट के लिए कम से कम बीस से तीस मिन टकने के बाद जब अच्छे से सूप जाएगा उसके बाद आप इसको वाश कर लेंगे और वाश करने की इमिजेटली बाद आपको आपके स्किन पहले से बहुत जादा स्मूध लगेगी एक इंस्टेंट फैरनेस आपको इफेक्टिव रेमिडी इसको एक बाद ट्राइ करिएगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको एक थम्स अप दीजेगा और अपने सभी फ्रेंज इन फैमिलिक साथ को शेर करिएगा मैं जल्दी आपको मिलूंगे अपने एक नए वीडियो के सा साथ बढ़ उसके लिए बहुत जरूरी है कि आप में चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को हिट करें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें कीप स्माइलिंग एंड टेक गूड केर अफ यॉसल्फ बाई बाई